दोस्तों कीबोर्ड में एक बटन होता है शिफ्ट की, जो भी कंप्यूटर पे काम करते हैं ज़्यादातर लोग इसे एक या दो तरीके से यूज करते हैं। जैसे किसी भी नाम को टाइप करते समय, किसी भी वर्ड को टाइप करते समय वर्ड का पहला अक्षर बड़ा करना हो तो उसके लिए यूज करते हैं शिफ्ट की। दोस्तों कंप्यूटर में शिफ्ट की का यूज बहुत सारे तरीके से कर सकते हैं। आज मैं इस वीडियो के अंदर शिफ्ट की यूज करने के पाँच इंपॉर्टेंट तरीका बताने वाला हूँ। दोस्तों अगर आप कंप्यूटर पे काम करते हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी यूजफुल है। एक कंप्यूटर पे काम करने वाले को हमेशा कुछ ना कुछ नया सीखना चाहिए। दोस्तों आज इस वीडियो में आपको बहुत कुछ नया सीखने को मिलेगा। तो शिफ्ट की का यूज करके कंप्यूटर में हम कितने तरीके से काम कर सकते हैं सीखने के लिए इस वीडियो मेरे साथ लास्ट तक बने रहें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल का बटन प्रेस कर दें। तो बिना टाइम वेस्ट किए हुए शुरू करते हैं आज का टॉपिक है।
शिफ्ट की का ट्रिक नंबर वन है। दोस्तों कंप्यूटर में काम करते समय जब आपको मल्टीपल फाइल्स या फोल्डर को सिलेक्ट करना हो, जैसे यहाँ पे बहुत सारा फोल्डर है, यहाँ पर पहली लाइन का सभी फोल्डर है और दूसरी लाइन का यहाँ तक जो फोल्डर है, इन सभी को एक बार में सिलेक्ट करना है। तो सिलेक्ट करने के लिए अगर आप Mouse से लेफ्ट बटन दबा करके जब आप स्टार्टिंग से सिलेक्ट करेंगे तो ये देखिए दोस्तों, जैसे यहाँ पे फर्स्ट लाइन सेलेक्ट कर लिया, अगर यहाँ पे मैं दूसरी लाइन सेलेक्ट करता हूँ तो पहली लाइन का चार फोल्डर वहाँ पर सेलेक्ट नहीं हो रहा है। अगर मैं उन सभी को सेलेक्ट करता हूँ तो दूसरी लाइन का लास्ट का जो चार फोल्डर है वो भी सिलेक्ट हो जा रहा है। तो दोस्तों आप यहाँ पे कितना भी कोशिश कर लीजिए, जहाँ तक हमें फोल्डर सेलेक्ट करना है वहाँ तक फोल्डर सेलेक्ट नहीं होगा। तो यहाँ पे हमारे पास सिर्फ एक ही ऑप्शन है, शिफ्ट की। शिफ्ट की का यूज करके जहाँ तक हमें फोल्डर सेलेक्ट करना है वहाँ तक एक बार में ही सिलेक्ट कर सकते हैं। सिलेक्ट करने के लिए जो भी पहला फाइल या फोल्डर है उस पर क्लिक कर देना है। तो मैंने यहाँ पे पहले फोल्डर पे क्लिक कर दिया। अब कीबोर्ड से शिफ्ट की प्रेस करना है और जहाँ तक आपको सिलेक्ट करना है उस वाले फोल्डर पे आपको क्लिक कर देना है। ये देखिए दोस्तों, जहाँ तक हमें सिलेक्ट करना था वहाँ तक सिलेक्ट हो गया। ट्रिक नंबर टू, दोस्तों कंप्यूटर के अंदर किसी भी फाइल या फोल्डर को जब आप डिलीट करते हैं, जैसे यहाँ पे मैंने इस वाली फाइल को डिलीट कर दिया, तो डिलीट करने के बाद ये आपका जाता है रिसाइकल बिन में। फिर दोबारा से आपको इस पर राइट क्लिक करके इसे डिलीट करना पड़ता है कंप्यूटर से हमेशा के लिए डिलीट करने के लिए। लेकिन दोस्तों अगर आप चाहते हैं कोई भी ऐसी फाइल जिसे डिलीट करने पर कंप्यूटर से एक बार में डिलीट हो जाए, तो उस फाइल पे क्लिक करके आपको कीबोर्ड से प्रेस करना है शिफ्ट डिलीट की और यहाँ पे यस पे क्लिक कर देना है। आपको भी फाइल रिसाइकल बिन में नहीं जाएगी। ये देखिए ट्रिक नंबर थ्री, दोस्तों कंप्यूटर में काम करते समय कीबोर्ड में किसी भी की पर दो सिंबल दिए हुए हैं, तो एक का यूज करने के लिए विदाउट शिफ्ट और दूसरे का यूज करने के लिए शिफ्ट की का यूज करना पड़ता है। यहाँ पे आप जितने भी की देख रहे हैं तो इसमें दिया हुआ है नंबर और यहाँ पे जो ऊपर जितने भी सिंबल आप देख रहे हैं इन्हें हम बोलते हैं स्पेशल करेक्टर। जैसे यहाँ पर शिफ्ट की प्रेस करके मैंने टू टाइप किया तो यहाँ पे आ गया एट द रेट. इसी तरीके से मैं यहाँ पे शिफ्ट की प्रेस करके यहाँ पे क्लिक किया मैंने फाइव पर, तो यहाँ पे आ गया परसेंटेज। दोस्तों कीबोर्ड में दोनों साइड में शिफ्ट दिया हुआ है, आप किसी भी शिफ्ट का यूज कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे इस वाले शिफ्ट पे क्लिक करके मैंने यहाँ पे सिक्स प्रेस किया। ट्रिक नंबर फोर, दोस्तों आपको कीबोर्ड से शिफ्ट की पांच बार जल्दी जल्दी प्रेस करना है, तो यहाँ पे मैं प्रेस कर देता हूँ।
एक, दो, तीन, चार, पाँच। तो यहाँ पे एक फीचर एक्टिवेट होगा स्टिकी कीज। दोस्तों इस वाले फीचर का यूज चार की के साथ करते हैं, शिफ्ट, कंट्रोल, अल्ट और विंडो की। इस वीडियो के अंदर मैं आपको शिफ्ट की के साथ इसका यूज करके दिखाऊंगा। यूज करने से पहले इसके बारे में बता दूं दोस्तों, कंप्यूटर में काम करते समय हमें कोई भी ऐसा काम है दो की प्रेस करके करना पड़ता है। जैसे मान लीजिए हमें कंप्यूटर बंद करना है तो कीबोर्ड से प्रेस करते हैं अल्ट एफ फोर। यहाँ पे एम एस वर्ड के अंदर जो भी हमने काम किया हुआ है पूरे को एक बार में सेलेक्ट करना हो तो कीबोर्ड से प्रेस करते हैं कंट्रोल ए। अगर हम कंट्रोल दबा देंगे और छोड़ देंगे और ए प्रेस करेंगे तो ये पूरा टेक्स्ट सिलेक्ट नहीं होगा। तो दोस्तों इसी तरीके से कंप्यूटर में काम करते समय अगर हम कोई भी ऐसा काम करते हैं जहां पे हमें शिफ्ट के साथ कोई दूसरी की प्रेस करना पड़ता है दोनों को एक साथ, तो इस वाले फीचर को यस करने के बाद आपको दोनों की को एक साथ प्रेस करने की जरूरत नहीं है। जैसे मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पे मैंने यस कर दिया। जब आप यहाँ पे यस करेंगे तो यहाँ पे स्टिकी का फीचर एक्टिवेट हो जाएगा। ये देखिए, शिफ्ट की का यूज करने के लिए यहाँ पे जितने भी वर्ड है इसे मैं डिलीट कर देता हूँ और इसे सेलेक्ट करके इसका साइज मैं यहाँ से बड़ा कर देता हूँ। ये देखिए, तो यहाँ पे मैंने इसका साइज बड़ा कर दिया ताकि आपको साफ-साफ दिखाई दे। मुझे यहाँ पे कीबोर्ड से ओ सेलेक्ट करना है तो ओ सेलेक्ट करने के लिए शिफ्ट के साथ राइट एरो की प्रेस करना पड़ता है, दोनों की को एक साथ। दोस्तों कंप्यूटर में काम करते समय किसी किसी को दो की एक साथ प्रेस करने में काफ़ी दिक्कत होती है, तो यहाँ पर कीबोर्ड से मैं पाँच बार शिफ्ट की प्रेस कर देता हूँ जल्दी जल्दी। यहाँ पर कर देता हूँ यस, तो ये आ गया हमारा स्टिकी की का फीचर है। मैंने यहाँ पे शिफ्ट की प्रेस कर दिया। अब यहाँ पे जैसे ही राइट एरो की प्रेस करूंगा तो यहाँ पे ओ सेलेक्ट हो गया। मैंने यहाँ पे दोनों की को अलग अलग प्रेस किया है, पहले शिफ्ट उसके बाद राइट एरो। पहले मैंने शिफ्ट और राइट एरो की को एक साथ प्रेस किया था। ट्रिक नंबर फाइव है दोस्तों, आपके कंप्यूटर के अंदर जब कैप्स लॉक ऑन है और यहाँ पे आप जो भी काम करेंगे तो सारा काम आपका कैपिटल में होता है। कैप्स लॉक ऑन होने पर अगर यहाँ पे आप शिफ्ट के साथ कोई भी बटन प्रेस करते हैं तो जो भी आपका टाइप होता है स्मॉल लेटर के अंदर, ये देखिए। और कैप्स लॉक ऑफ करने पर जब कीबोर्ड से शिफ्ट के साथ कोई बटन प्रेस करेंगे तो ये आपका सारा काम होगा कैपिटल में, ये देखिए।
तो आपने देखा दोस्तों कंप्यूटर में शिफ्ट की का यूज कितना इंपॉर्टेंट है। और दोस्तों कीबोर्ड से पांच बार शिफ्ट प्रेस करने पर स्टिकी की का जो फीचर है उसके अंदर शिफ्ट के अलावा और भी जितने भी की दिए हुए हैं उन सभी का यूज करके कंप्यूटर में काम कैसे करते हैं, अगर आप मुझे कमेंट करेंगे तो मैं आपके लिए अलग से एक वीडियो बना दूंगा। तो आज के लिए इतना ही। ये वीडियो आपको कैसा लगा आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल का बटन प्रेस कर दें ताकि मैं आपके लिए और भी नई नई वीडियो जैसे ही अपलोड करूं आपको उसकी जानकारी सबसे पहले मिल सके। Thanks.